नमस्कार दोस्तों, हम आज के इस सत्र में बात करेंगे। अभी आगे पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस फरवरी के लास्ट वीक में अध्यापक भर्ती परीक्षा का आयोजन होना है, आप सभी को अच्छे से पता है और आप इन चीज़ों से सफ़र भी कर रहे हैं, बढ़िया से पढ़ भी रहे हैं। तो मैंने आपको ठीक एक महीने पहले मैं लाइव आया था, आपको पता होगा। तो मैंने आपको कहा था कि एग्ज़ाम के कुछ दिन पहले मैं एक वीडियो लाऊँगा जिसमें मैं ये बताऊँगा कि नेगेटिव मार्किंग से कैसे बचें। ठीक है, मैं इस बात, इस विषय पर बात करने की मैंने आपसे प्रॉमिस की थी, तो उसी को ध्यान में रखते हुए आज मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। वैसे मैं आपका समय ख़राब नहीं करना चाहता एग्ज़ाम टाइम में, क्योंकि एग्ज़ाम का टाइम बड़ा महत्वपूर्ण होता है और इस समय एक एक मिनट महत्वपूर्ण है, एक एक घंटा महत्वपूर्ण है। और ऐसी स्थिति में मेरा मन नहीं करता कि मैं लाइव आऊँ या फिर ऐसे वीडियोस बना बना के आपको एक प्रकार से आपका समय ख़राब करूँ। बेहतर है कि आप अपने स्तर पे पढ़ते रहें और मेरा दायित्व तो बनता है कि मैं थोड़ा सा मेरे अनुभव आपसे शेयर करूँ ताकि कम से कम गलती एग्ज़ाम में हो। ऐसा कोई स्टूडेंट नहीं होता, चाहे मैं हूँ चाहे आप हो, जिनका परीक्षा में छोटी मोटी गलती नहीं होती, वो सभी से होती है, दो तीन दो तीन गलतियाँ सबसे रहती है। लेकिन हमारा प्रयास हमेशा ये होना चाहिए कि कम से कम परीक्षा में मिस्टेक हो। हाँ, अगर ये है कि बिल्कुल ही मिस्टेक ना हो, ये तो बहुत बड़ी बात है। तो अभी परीक्षा को लगभग दस एक दिन शेष बचे हैं, दस दिन भी नहीं है पूरे, सात आठ दिन ही है। तो मैं इस पूरी वीडियो को दो भागों में बांट रहा हूँ कि एग्ज़ाम तक क्या करना है और एग्ज़ाम के दौरान क्या करना है। ठीक है, तो पहली बात हम लेते हैं कि परीक्षा तक क्या करना है। ठीक है, एग्ज़ाम तक आपका व्यवहार क्या होना चाहिए, मैं हर वीडियो में बताता हूँ और इस वीडियो में भी यही बात करूँगा कि एग्ज़ाम तक आपको क्या करना है। सबसे पहली बात देखिए, अभी सात आठ दिन बचे हैं, तो मेरा ये मानना है कि आपको कुछ भी नया मैटर नहीं लाना है, नया नहीं पढ़ना है मतलब नहीं पढ़ना। क्यों? क्योंकि नया पढ़ा हुआ फ़ायदेमंद तभी होता है जब हम उसका तीन से चार बार ठीक से रिवीजन कर पाते हैं, और रिवीजन आप कर नहीं पाओगे। ऐसी स्थिति में नया पढ़ने से आपको लॉस ही होगा, फ़ायदा नहीं होगा, ये बात लिख के लेना आप। तो जितना पढ़ा है आपने उसी को वापस पढ़ना। ठीक है, अब मार्केट में आप कोई नई किताब देखते हो, नए टेस्ट पेपर देखते हो या नया कोर्स देखते हो तो बच के रहे। अभी आप सिर्फ और सिर्फ वही कंटेंट वापस देखें जो अब पीछे चार पाँच छः महीने में आपने पढ़ा है, उसी को रिवीजन करने का प्रयास करें। ठीक है, अगर दस बीस नंबर का छूट गया है आपका, या दस बीस नंबर का आप कर नहीं पाए हो अच्छे से, तो कोई बात नहीं। पूरे राजस्थान में ऐसा कोई स्टूडेंट नहीं है जो तीन सौ का तीन सौ का तैयार करता हो, पॉसिबल भी नहीं है। तो दस बीस नंबर का अगर इधर उधर होता है तो कोई लोड लेने की आवश्यकता नहीं है।
वैसे भी 270-80 की तैयारी बढ़िया होनी चाहिए, ऐसे टॉपिक छोड़ दें, ठीक है। जो नहीं हुए हैं उनको छोड़ दें, क्योंकि अब उनको तैयार करके आप ठीक नहीं कर सकते, ठीक है, बढ़िया नहीं कर सकते। तो समय ख़राब करने से बजाय आप रिवीजन करोगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। तो नया नहीं पढ़ना है। और दूसरी बात, अभी जो टॉपिक छूट गए हैं उसको वापस नहीं देखना है। जो टॉपिक आपने छोड़े थे पहले वो देखने नहीं है, वो छोड़ दें। क्यों छोड़ना इसलिए है कि अभी अगर उसको करोगे तो डेफिनेटली आप ठीक से नहीं कर पाओगे और 10 20 30 नंबर में कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। तीसरी बात, अभी जो तीन आगे छः सात दिन का समय है, इसमें रिवीजन सबसे अधिक करें। अब रिवीजन कैसे करना होता है, लास्ट टाइम में किताब की लाइन टू लाइन नहीं पढ़नी होती है। लास्ट टाइम में किताब के अंदर मेन मेन पॉइंट्स होते हैं, जैसे आपने कोई किताब पढ़ी, उस किताब में आपने अंडरलाइन की होगी, उस किताब में आपने मार्जिन पे कुछ लिखा होगा या उस किताब में कोई घेरा किया होगा, है ना, तो वो वो बिंदु देख ले बस। बाकी ये लाइन टू लाइन देखोगे तो तीन से चार महीने लग जाते हैं। ऐसी कोई ना करें। रिवीजन कैसे करना है, मोटे मोटे पॉइंट्स आपको देखने हैं और उन विषयों का रिवीजन पहले करना है जो बिल्कुल नए जुड़े हैं, और उन विषयों का रिवीजन बाद में करना है जो आपके बहुत अच्छे हैं या तैयार है ऑलरेडी, क्योंकि अगर रिवीजन को टाइम नहीं भी मिलता है तो भी कोई इश्यू नहीं आएगा, ठीक है। तो रिवीजन पर ज़्यादा बल दें। अब अब बात आती है मॉडल पेपर्स की। तो मॉडल पेपर की अगर बात आती है तो मैं ये कहूँगा कि इन दोनों में प्राथमिकता आप रिवीजन को दें, ठीक है। फिर भी अगर आपको लगता है कि सारा सिलेबस तैयार है तो फिर आप अगर आधा घंटा पंद्रह मिनट रिवीजन कर लेते हो, सॉरी मॉडल पेपर कर लेते हो तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जैसे पढ़ते पढ़ते थक गए तो पाँच दस मिनट आपने कोई पुराने पेपर वगैरह टिक कर लिए तो तो कोई इश्यू नहीं है, करना चाहिए। लेकिन दो दो चार चार घंटे प्रश्न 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 नहीं करने। कोशिश ये करो कि रिवीजन करो और साथ में ऐसे आधा आधा घंटा दस मिनट पंद्रह मिनट कोई मॉडल प्रश्न आता है सामने तो वो देख लो, उसमें कोई लॉस वाली बात नहीं है, ठीक है। इसके अलावा आप अभी कोई टेस्ट वगैरह ना दें। क्यों? क्योंकि अगर आपका लास्ट टाइम स्कोर वगैरह कम हो गया तो फिर आप वही तनाव में आ जाओगे, फिर बहुत बुरा फील करोगे, डिप्रेशन में कई बार बच्चे चले जाते हैं, स्ट्रेस आ जाता है, उसको लगने लगता है कि यार मेरी तो तैयारी नहीं है, ऐसी स्थिति आ सकती है। तो बेहतर है कि लास्ट टाइम में टेस्ट ना दें और उसकी बजाय आप पाँच दस दस पंद्रह बीस बीस प्रश्न देखते रहें, ठीक है। मॉडल पेपर ऐसे भी फ़ायदा देता है जब थोड़ा सा डीमोटिवेशन होता है, जैसे लगता है कि मुझे कुछ भी याद नहीं, तब हम अगर यहाँ से दस पंद्रह बीस प्रश्न करते हैं तो थोड़ा सा कॉन्फिडेंस आता है कि हाँ मुझे आ तो रहा है, क्योंकि जैसे दस प्रश्न करोगे तो सात आठ हो जाते हैं, तब जब छः सात हो जाते हैं तो अंदर से अच्छा फील होता है कि हाँ कम से कम मुझे आ तो रहा है, और कॉन्फिडेंस वापस बन जाता है एक टाइप से। तो ये थोड़ा थोड़ा करते रहे, लेकिन तवज्जो उसको दें रिवीजन को, ठीक है, टेस्ट वगैरह ना दें। अब बात आती है विभिन्न चर्चाओं से दूर रहें। ये चर्चाएँ जो है ये आपके तनाव का कारण होता है, ठीक है। क्यों? क्योंकि जितने भी आप मार्केट में कहीं चाय की थड़ी पे जाओगे या लाइब्रेरी में बैठे हो या फिर दोस्तों के साथ बैठे हो, जनरली चर्चा यही होती है, कोई कहेगा कि 240 कट ऑफ रहेगी, बिना पेपर कैसे कट ऑफ तय करते हो, यूट्यूबर्स है, ये लोग सब यही करते हैं, चर्चाएं करेंगे, इन चर्चाओं से दूर रहे। कोई कहेगा कि पेपर आउट होते हैं, फिर सिलेक्शन नहीं होंगे, कोई कहेगा कि परीक्षा ही नहीं होगी, कोई कहेगा कि ये होगा वो होगा। ऐसे निरर्थक प्रश्नों पर अपना समय खराब न करें और बेहतर है कि इन सारी चर्चाओं से हट के एकांत में अपने सिलेबस को एक बार से रिवीजन करने का प्रयास करें, ठीक है। जितनी ज़्यादा चर्चाएं करोगे उतना ही आप है वो अननेसेसरी थॉट्स आपके दिमाग में आएंगे, आपकी थॉट प्रोसेस उस हिसाब से चलेगी और फिर आपका ध्यान पढ़ाई पे न रह के दूसरी चीज़ों पे जाएगा। जब ध्यान दूसरी चीज़ों पे जाएगा तो आप निश्चित तौर पे पढ़ाई का काम ठीक से कर नहीं पाओगे और तनाव में चले जाओगे। तो चर्चाओं से दूर रहें, सिर्फ आप, आप और अपना कंटेंट। इसके अलावा कोई भी बात करने वाला व्यक्ति है तो उससे दूर हो जाए अभी। इसके अलावा कोई भाई कई सारे mobile group, Telegram group, YouTubers ऐसी बात करते हैं तो उसको छोड़ दें। क्यों? क्योंकि अभी आपका इनसे दूर रहना बहुत ज़रूरी है। ये ही सबसे बड़ा तनाव का कारण होते हैं, ठीक है। इस प्रकार की चर्चाओं से दूर रहें। ये और किसी से कुछ मत पूछें कितनी कट ऑफ रहेगी या क्या कुछ होगा, ऐसा माइंड में कोई कट ऑफ या स्कोर लेके ना जाए कि मुझे इतना स्कोर करना है। स्कोर लेके कभी मत जाएं, क्योंकि पेपर कठिन होते हैं तो आपके दिमाग में जो सोचा हुआ स्कोर है वो नहीं हुआ तो आप टेंशन लोगे, ज़्यादा करोगे, नेगेटिव मार्किंग होगी। पेपर सरल आ गया तो भी आप सोच के कुछ मत जाए, पहले प्री प्लान्ड कुछ नहीं होना चाहिए, सिर्फ ये होना चाहिए कि पेपर में हंड्रेड परसेंट देना है। अगर ये सोच के जाओगे कि मैं 260 करके आऊँगा, वहाँ पेपर टफ आ गया, 200 भी क्रॉस नहीं हुए तो आप तुक्के ठोकोगे। क्यों? क्योंकि आपको परीक्षा हॉल में पता नहीं चलता पेपर का लेवल कैसा है। तो सबसे बढ़िया काम ये होता है कोई ऐसा कुछ मत सोचो, अब यही सोच के जाओ कि मुझे एक बार रिवीजन करना है और ढंग से पेपर देना है, ठीक है। ये एग्जाम तक ये बातें करनी है आपको, सात आठ दिन रहे हैं और फिर अपना प्रवेश पत्र वगैरह डाउनलोड कर लो जब भी आ जाएंगे, और उसके बाद एग्ज़ाम देने के लिए एक दिन पहले ही अपने एग्ज़ाम सेंटर पे चले जाओ। जो भी बोर्ड की गाइडलाइन है उस गाइडलाइन को कम्प्लीटली फॉलो करो और जो भी उनको चाहिए आधार कार्ड वगैरह, जो जो सिस्टम है पूरे प्रवेश पत्र की एक एक लाइन पढ़ो और जो जो बातें हैं वो सारी लेके और परीक्षा हॉल तक चले जाओ। अब हॉल में क्या करना है आपको, हॉल में क्या करना है, ये दूसरा सबसे अहम प्रश्न। मैं वैसे इस प्रश्न के लिए ही वीडियो बना रहा हूँ, ये तो ठीक है यूं ही बता दिया, अच्छा सात दिन बचे हैं तो हॉल में क्या करना है। तो, तो इससे क्या होगा कि आप ये चीज़ों में व्यस्त रहोगे ना तो आप डरोगे नहीं। डर किस बात का? देखो जिसने तैयारी सभी ने करी है, नए सिलेबस आए हैं, नेगेटिव मार्किंग है, तो आप ये देखोगे कि ऐतिहासिक रूप से मेरिट कम रहेगी इस बार, ये भी तय बात है।
पूरा राजस्थान एक ही टाइप की पुस्तकें पढ़ रहा है, डरने की क्या बात है, ठीक है। जो आपकी नसीब में लिखा है वो मिलेगा। हम सिर्फ मेहनत कर सकते हैं, हम कल का सोच के अपना समय क्यों खराब करें। हम सिर्फ और सिर्फ आज पे ध्यान देंगे और रात को टारगेट लेके सो जाओ, सुबह उठोगे पूरा दिन उस टारगेट को पूरा करने में लगो। अपने आप को पढ़ाई में इतना बिजी कर लो कि दिमाग बाकी चीज़ें सोचा ही नहीं, आपका पूरा ध्यान इधर होना चाहिए, ठीक है। और प्रसन्नचित्त रहें, फालतू नेगेटिव चीज़ों से बहुत दूर रहें, क्योंकि आप जैसा सोचोगे ना वैसी घटनाएं घटित होना शुरू हो जाती है। आप अगर नेगेटिव सोचना शुरू करोगे तो सारे नेगेटिव हार्मोन्स एक्टिव हो जाते हैं और आपको फिर हंसने भी नहीं देंगे, बहुत परेशानी क्रिएट कर देते हैं। तो कोशिश ये करो कि इन सारी चीज़ों से दूर रहें और अपने परमात्मा माँ सरस्वती पे विश्वास रखें। आपने जिस लेवल की मेहनत की है आपको वो चीज़ें मिलेगी, आप यकीन रखिए अपने आप पे। और इस बात को मैं ऐसे हवा हवाई नहीं बोल रहा हूँ, ये बहुत ही व्यक्तिगत अनुभव के बेस पे बोल रहा हूँ, ठीक है। आपने जिस लेवल की मेहनत की है, जिस ईमानदारी से मेहनत की है, आपको उतना मिलेगा। आप उन परिणाम को सोच के अपने आप को डिप्रेस ना करें। आप सिर्फ इतना ध्यान में लाएं कि मुझे परीक्षा तक अपना हंड्रेड परसेंट देना है, कहीं कोई गुंजाइश कमी की नहीं रहनी चाहिए। बाकी क्या ज़्यादा सोचोगे तो रात को नींद नहीं आएगी वगैरह वगैरह। वैसे मुझे भी पता है कि परीक्षा होती थी तो मुझे भी नींद नहीं आती थी, सात आठ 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 दिन तक, ठीक है, आधा घंटा दो घंटे तीन घंटे सो लिए, सोने पे भी नींद कहाँ थी, बस सो रहे थे, नींद नहीं थी। लेकिन एग्जाम के बाद सब रिलैक्स हो जाता था, तो नींद नहीं भी आती तो भी कोई बड़ा इश्यू नहीं। हाँ, अगर स्ट्रेस डिप्रेशन जैसी स्थिति, एंजाइटी जैसी स्थिति है तो ख़राब है, ज़्यादा सोचे नहीं, बस अपने आप को पढ़ाई में व्यस्त रखें, क्योंकि दिमाग जैसे ही खाली होगा वैसे ही वो सोचना शुरू कर देता है। तो खाली ना रखें, इसको व्यस्त ही रखें। दूसरी बात है, हॉल में आपका क्या व्यवहार होना चाहिए, ठीक है। हॉल में सबसे पहली बात, आप जितनी भी फॉर्मेलिटीज़ है वो हमारे की, वो फॉर्मेलिटीज़ बहुत ध्यान से भरें, ठीक है, पूरा ध्यान रखें। फिर वापस आप मैसेज करोगे मुझे, सर मैंने रोल नंबर गलत भर दिए, सर मैंने फ़ोटो का वो गलत भर दिया, सर मैंने ये गलत भर दिया। मैं कह रहा हूँ कि आप पूरा ध्यान से भरें, क्यों जल्दबाजी करते हो, फिर बहुत परेशानी होती है। एक ओ एम आर सीट की एक गलती पूरा पेपर बिगाड़ती है, फिर तीन घंटे पेपर होता है, दो घंटे पेपर होता है, हर टाइम दिमाग में ओ एम आर की गलती घूमती रहती है। इससे अच्छा है कि एक एक चीज़ को ध्यान दे के भरो, ठीक है। अच्छा, यहाँ एक और बात बता रहा था, बच्चे का कई सारे कन्फ्यूज चल रहे थे कि नया बजट पढ़ना है कि नहीं पढ़ना है। नया बजट पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, क्यों? क्योंकि अभी पेपर सेट है, ठीक है, वो जनवरी पंद्रह दस जनवरी तक का पेपर आएगा, इससे ज़्यादा नहीं आएगा। तो ये जो नया बजट है इसको देखने की ज़रूरत नहीं है, नए आंकड़े काम के नहीं है, जो पुराने आंकड़े थे वही आपको याद रखने हैं, ठीक है। अगर ऐसा प्रश्न आ जाता है जो नए आंकड़ों के अनुसार आ जाता है तो डिलीट हो जाएगा। क्यों? क्योंकि पुराने आंकड़े जो है वो आपके उसमें साथ में होंगे, नए भी साथ में होंगे, तो पेपर सेटर नया पुराना वाला उत्तर मानेगा, मुझे पता है, और फिर नए वाले के बेस पे ऑब्जेक्शन लगेगा। तो आपको नया पढ़ना ही नहीं है, पुराने वाला चीज़ें पढ़नी है। हाँ, कोई चेंजेस हुआ, जैसे बाल गोपाल योजना की वार चेंज हुआ है, तो ऐसा कुछ चेंजेस याद कर लो, बजट के आंकड़े याद रखने की जरूरत नहीं है, ठीक है। मैं वापस इस पे आ रहा हूँ। तो ओएमआर सीट को ध्यान से भरें, ठीक है, पहली बात। दूसरी बात, परीक्षा हॉल, परीक्षा के दिन कोई डिस्कस ना करें। परीक्षा का दिन जो आएगा उस दिन आप किसी से कोई चर्चा ना करें, मतलब परीक्षा देने तक तो कोई चर्चा ना करें, न बाहर गेट के बाहर बहुत सारे लोग चर्चाएँ कर रहे होते हैं, उनसे दूर रहें। क्यों? क्योंकि कई बार ऐसा फालतू प्रश्न करके आपको डिप्रेशन में डाला जा सकता है। ऐसा प्रश्न निकाल के लाएँगे कि आप यूँ ही टेंशन में आ जाएँगे, जबकि ऐसे प्रश्नों का कोई अस्तित्व नहीं होता सिलेक्शन में, ठीक है। ऐसा एक आधा खोद के बच्चे लाते हैं और उस प्रश्न के कारण आप तनाव में आ जाते हैं। तो इन इस प्रकार की सामग्री से दूर रहने के लिए परीक्षा के दिन विभिन्न प्रकार की चर्चाओं से दूर रहें आप, ठीक है। इसके अलावा एग्जाम देने जाते हो तो कब तक पढ़ना है आपको, मैं वो भी बता देता हूँ। आप परीक्षा शुरू होने से आधा घंटा पहले तक भी पढ़ सकते हैं, लेकिन क्या पढ़े, जैसे आपने कोई शॉर्ट में तालिका बनाई है, जैसे जनसंख्या के आंकड़े आपने लिखे हैं, या फिर आपने कोई मनोविज्ञान के सिद्धांत लिखे हैं, या आईसीटी के कोई फार्मूलाज हैं, ऐसे शॉर्ट जो भी पेजेस वगैरह है, कुछ पेजेस आप अपने साथ रख के पढ़ सकते हो, ठीक है। ऐसा नहीं हो कि पाँच सात किताबें लेके परीक्षा हॉल के आगे चले जाओ, ऐसा नहीं करना है। आपकी पढ़ाई जो है वो परीक्षा से एक दिन पहले शाम को, रात को दस से ग्यारह बजे तक जब तक आप पढ़ते हो तब पूरी हो जानी चाहिए। फिर सुबह उठ के आप ऐसे कोई पेजेज या शॉर्ट में कोई नोट्स या फार्मूलाज वगैरह याद रखना चाहते हो तो ऐसे चार पाँच पेज ले सकते हो, किताबें आपको साथ में नहीं रखनी है, ठीक है। शॉर्ट में पेजेस वगैरह आराम से पाँच सात पेज, सुबह सुबह पंद्रह पेज निकाले जा सकते हैं, वो आप पास में रख सकते हो। तो परीक्षा के दिन चर्चा नहीं करनी, शॉर्ट पेजेस पढ़ सकते हो, ओएमआर सीट ध्यान से भरनी है, ठीक है। इसके अलावा परीक्षा भवन के अंदर वीक्षक से कोई लड़ाई झगड़ी नहीं करनी है। वीक्षक को कभी भी, वीक्षक से कोई बहस वगैरह मत करो, ठीक है। अगर कोई वीक्षक आपस में दो बात करते हैं, जनरली समस्या आती है या घड़ी नहीं होती है तो हम लड़ पड़ते हैं, लड़ना नहीं है, उसको आग्रहपूर्ण कहना है कि देखो ये स्थिति है, हमारे लिए करियर का सवाल है, तो प्लीज़ आप शांति बनाए रखें। ऐसा शांति से कहोगे तो वो भी शांत हो जाएँगे, ठीक है। ऐसा लड़ना नहीं हमें, लड़ोगे तो मानसिक अशांति आपको होगी, वीक्षक को तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, वो अपने 500-700 रुपये लेके घर चला जाएगा। इससे अच्छा है कि उसको पोलाइटली उसके रिक्वेस्ट कर लो कि थोड़ा सा ध्यान रखें, तो लड़ना झड़ना नहीं है। परीक्षा हॉल के अंदर ऐसी कोई नकल वकल का काम नहीं करना है, किसी से पूछो करो, इससे समय मत खराब करो आप, ठीक है। इससे अच्छा है आप अपने पेपर पे ध्यान दें, किसी की भलाई के चक्कर में आप मारे जाओगे, बेहतर है आप बिल्कुल स्वार्थी बन जाए ऐसी स्थिति में। अब आती है बात पेपर की। जब पेपर आता है तो पेपर को इस तरह से <laughs> मैं हर बार कहता हूँ, फिर दोबारा कह रहा हूँ। जैसे मेरे पास ये पेपर है, ये दो पेज है, हम क्या करते हैं, पेपर पैक होता है, हम ऐसे करके फिर उसमें ऐसे देखते हैं। ऐसे देखने से क्या दो चार सवाल दिख जाते हैं, फिर उनमें से अगर एक नहीं आ रहा है फिर पूरे दिमाग में वो सवाल घूमता रहता है, इसका उत्तर क्या है, इसका उत्तर क्या है, फिर वो टेंशन आ जाती है, यार मेरे को तो आ ही नहीं रहा है। तो इस प्रकार से ना देखें, प्रश्न को हमेशा ध्यान रखें, अपना टाइम मैनेजमेंट के अकॉर्डिंग क्या करना है आपको, प्रश्न जैसे पेपर खुलता है उसके बाद में पहले से लेकर 150 तक प्रश्न नहीं देखने आपको क्या करना है, जैसे मान लो कि सबसे पहले शैक्षणिक परिदृश्य आ गया, उसके मान लो 30 प्रश्न आए, मान लेते हैं, तो आपको 30 प्रश्न जो है पहला प्रश्न ही करना है, दूसरा देखना ही नहीं। पहला करो, फिर दूसरा करो, तीसरा करो, ऐसे करते करते आपने शैक्षणिक परिदृश्य के 30 सवाल जो है वो अच्छे से टिक कर दिए, ठीक है। टिक करने के बाद में वो 30 सवाल ओएमआर शीट में भर दो, ठीक है, उसी समय भर दो। फिर इसके बाद मान लो आ गई साइकोलॉजी, मान लो 20 सवाल आए उसके, फिर साइकोलॉजी के 31 32 ऐसे करके देखो, मतलब ये है कि पहला प्रश्न देख रहे हो तो दूसरा मत देखो, ठीक है। ऐसे करते करते एक से लेकर 150 तक आ जाओ, बीच में से उठा उठा के मत करो आप। हाँ ये बात है कि अगर आपको लगता है कि नहीं मुझे पहले सबसे पहले साइकोलॉजी करनी है, तो आपको साइकोलॉजी जैसे 120 नंबर पे मिलती है तो ठीक है, सीधा 120 पे चले जाओ। 120 से 150 तक के सवाल पेपर में सॉल्यूशन कर लो और फिर है वो ओएमआर सीट में अपना ध्यान से भर दो उसको। ओएमआर सीट भरने में भी ध्यान रखना है आपको। तो इस तरह से आपको क्या करना है, ओएमआर सीट और प्रश्न दोनों, आगे के प्रश्न नहीं देखने, हमेशा जिस प्रश्न पे हो उसी प्रश्न को ध्यान से पढ़ो। मुझे अच्छे से याद है कि एक बार किसी पेपर में मेरा टाइम मैनेजमेंट बिगड़ गया था, मुझे याद नहीं कौन सा पेपर, शायद सिविल सर्विसेज का था 2012-13 का। तो मैं शायद नब्बे प्रश्न देख पाया था और उस उसमें अटेंड कर पाया था। चार पांच प्रश्न मैं लास्ट वाले देख भी नहीं पाया, क्योंकि मैं कभी भी पहला प्रश्न करता हूँ तो दूसरा नहीं देखता हूँ। मैं घर आके वो दस प्रश्न देखे कि पीछे ये सवाल थे, क्योंकि मेरा टाइम पूरा हो गया, मैं नब्बे तक ही पहुंच पाया। नब्बे थे या पचानवे थे, छियानवे सवाल नहीं देखा मैं। क्यों? क्योंकि मैं हमेशा पहले से दूसरे पे आता हूँ, मेरे दिमाग में सिर्फ वो एक सवाल ही रहता है। तो इस तरह से आए। प्लस दूसरा काम क्या करना है, आगे देखे नहीं। दूसरा काम क्या करना है, ओएमआर सीट जब प्रश्न आप करते हो तो ओएमआर सीट को भरते समय भागवार भरो। भागवार कैसे, जैसे राजस्थान का इतिहास था वो पूरा कर लिया उसको भर दो, राजस्थान का भूगोल किया उसको भर दो, संस्कृति की उसको भर दो, पॉलिटी की उसको भर दो, हिंदी कर दी उसको भर दो। भाग समझते हो आप, भागवार भरोगे तो क्या है कि दिमाग पे प्रेशर नहीं पड़ेगा और आप एक भाग करने के बाद आपको थोड़ा सा राहत महसूस होगी, चलो कि ये भाग हो गया, अब आगे के भाग पे ध्यान देते हैं, ठीक है। तो इससे लोड नहीं आता और आप धीरे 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 आगे बढ़ते बढ़ते 150 तक आ जाते हो। तो आपको क्या करना है, भागवार ओएमआर सीट भरनी है और आगे के प्रश्न नहीं देखने, जिस प्रश्न पे हो उसी प्रश्न पे देखो। अच्छा, कौन सा भाग पहले करना, कौन सा बाद करना, ये आपके ऊपर है। वैसे मैं तो चाहता, मैं तो मेरे हिसाब से प्रश्न संख्या एक से शुरू करता था, और कोई आप ऐसा कर, आप भी ऐसा करते हो तो कोई फर्क नहीं पड़ता, आप कैसे भी शुरू कर सकते हो, करने तो सारे आपको ही है, भले पहले करो भले बाद में करो, ठीक है, ये बात होगी। और छठा और सबसे आखिरी आखिरी बात, ये तो पेपर अटेंड करने का मैं तरीका बता रहा था आपको। अब बात आती है कि नेगेटिव मार्किंग से कैसे बचें। नेगेटिव मार्किंग से बचने के लिए आपको तीन चीजें करनी पड़ेगी।
नेगेटिव मार्किंग जो है, ये सबसे पहले किसी भी प्रश्न को आप कम से कम तीन से चार बार पढ़ें, चाहे प्रश्न सरल हो चाहे हार्ड हो, तीन से दो से दो से तीन बार तो कम से कम पढ़ा ही पढ़े। प्रश्न को पढ़ने के बाद क्या पूछा है, नहीं पूछा है, या सत्य असत्य पूछा है, ठीक है, अगर ऐसा कोई पूछा है, क्या पूछा गया है, उस कथन को बोल्ड करें ऐसे कि ये क्या पूछ रहा है, क्योंकि प्रश्न को तीन चार बार पढ़ने के बाद में प्रश्न के जो निकष है, मेन क्रक्स है, उसको बोल्ड करें तो आपको पता चलेगा कि ये क्या कहना चाह रहा था, ताकि आप प्रश्न को पढ़ने में गलती ना करो। अक्सर बच्चे यह गलती करते हैं। अब प्रश्न को तीन चार बार पढ़ने के बाद में एक काम ये भी करना है कि प्रश्न को दोनों भाषाओं में पढ़ें, ठीक है, अंग्रेजी में भी देखें, क्योंकि कई बार प्रश्न समझ में नहीं आता तो इंग्लिश के टर्म्स आपको समझ में आ जाती है, तो अंग्रेजी और हिंदी दोनों में प्रयास करें कि प्रश्न को पढ़ें, ठीक है, और उसके बाद में सत्य असत्य नहीं है क्या पूछा है वो, वो कर दे ब्लॉक। उसके बाद में कोशिश ये करें कि जो प्रश्न है उसके चारों ऑप्शन के ऊपर आपका प्रवेश पत्र रख लें, ठीक है, और प्रश्न पढ़ने के बाद उत्तर निकालने की कोशिश करें, याद करें। अगर उत्तर दिमाग में सीधा ही आ जाता है और ऑप्शन वो पढ़ा है तो ठीक है, कर लो उसको। अगर ऑप्शन याद नहीं आ रहा है तो फिर आप वो चार ऑप्शन को देखें प्रवेश पत्र हटा के, और उसके बाद में एलिमिनेट करें, ठीक है। उसके बाद में क्या करें, एलिमिनेट करें। एलिमिनेट कैसे करना, जैसे मान लो ए बी सी और डी, अगर सीधा उत्तर आ जाता तो सीधा कर दो, नहीं तो सीधा आने तो भी आप ये करो, जैसे सी हो नहीं सकता, ये डी हो नहीं सकता, ए हो नहीं सकता, फिर बी कर दो। इसे कहते हैं तीन विधि, इस विधि को कहते हैं एलिमिनेट विधि। ये तीन एलिमिनेट करके चौथा उत्तर अपने आप निकल गया। इसमें क्या होता है, कॉन्फिडेंस आता है। आप एक सवाल ऐसा करके जब दूसरा करोगे ना तो अंदर से एक अलग टाइप की फीलिंग आती है कि चलो पहले वाला मेरा सही हो गया, चाहे वो गलत हो रहा है, फिर भी आपको अल-, अलग से कॉन्फिडेंस अंदर से गजब तरीके का कॉन्फिडेंस आता है। तो हर प्रश्न को इस टाइप से करो आप, ठीक है, एलिमिनेट विधि। और अब देखो तो नेगेटिव मार्किंग से बचने का एक ही तरीका है, प्रश्न को तीन चार बार पढ़ो और हिंदी और अंग्रेजी दोनों भाषाओं में पढ़ो और साथ में एलिमिनेट ऑप्शन रखो। आप पहले ऑप्शन देखो ही मत, ऑप्शन नहीं देखे, प्रश्न पढ़ा दो तीन बार, सीधा उत्तर सोचो, अगर आ रहा है उसमें है तो उसके बाद में तीन ऑप्शन एलिमिनेट करके जो आपके दिमाग में आया फाइनली वही कर लो आप। अगर आपको ऑप्शन बिना देखे उत्तर नहीं आ रहा है तो पेपर हटाओ और चारों ऑप्शन को एलिमिनेट करके इस तरह से उत्तर निकाल दो। आप पहले से लेके लास्ट तक ऐसे ही चलो, ठीक है। और सबसे खास बात, अगर चारों विकल्प नहीं आ रहे हैं, अगर चारों विकल्प नहीं आ रहे हैं, एक भी एलिमिनेट नहीं हो रहा है आपसे, तो फिर उस प्रश्न को आप रेड गोला कर दो, उस पर समय बार बार खराब ना करो। क्यों? क्योंकि उस प्रश्न पे ऐसे असभ्य तुक्के मत लगाओ। आप लोग क्या करते हैं, कई बार ऐसे देख के कर लेते हैं कि बस हो जाएगा, ऐसे तीन चार सवाल आप करके आते हो। ये तो फिर वही है कि आप अपना ही नुकसान कर रहे हैं, ठीक है। अगर आपको तीन विकल्प नहीं आ रहे, मतलब इनमें से एक भी एक ही एलिमिनेट हो रहा है, तीन का आपको कोई पता नहीं है, देखो चार ही एलिमिनेट नहीं हो रहे हैं तो तो बिल्कुल छोड़ दो। अगर तीन एलिमिनेट नहीं हो रहे तो भी उसको प्रश्न को छोड़ दो आप, ऐसे प्रश्न ना करें। अगर तीन में अगर दो एलिमिनेट हो रहे हैं, जैसे बी और जैसे ए और डी पक्का नहीं है, अब सी और बी में है, तो ऐसे प्रश्न तो कर ही ले आप, फिर तो रिस्क तो लेनी पड़ेगी। और अगर तीन एलिमिनेट हो रहे हैं ऐसे करें तो प्रश्न करने कौन से हैं पेपर में, या तो दो ऑप्शन आप एलिमिनेट कर पा रहे हैं या तीनों एलिमिनेट करके एक ऑप्शन बच रहा है आपके पास, ये तो पक्का ही सच उत्तर निकलेगा और इसमें फिर आपकी आधी आधी उसमें प्रोबेबिलिटी रहती है। तो ऐसे सारे प्रश्न कर लें, ठीक है, जितने भी आ रहे हैं आपको सारे कर लें। तो इस तरह से तुक्के में भी थोड़ा सा ध्यान रखें कि अगर दो ऑप्शन कंफर्म हो आप कि नहीं है यार, तो वो कर लो। अच्छा, ऐसा कोई प्रश्न जिसके जो आपने कभी सुना ही नहीं है, तो जब प्रश्न ही नहीं सुना है तो आप एलिमिनेट कर ही नहीं पाओगे, ऐसा प्रश्न कभी अटेंड ना करें। देखो वहां पे इमोशंस से ना सोचें या दिमाग का काम लें। अगर आप दिल से करोगे, भावनाओं में बह के उत्तर निकालोगे, तो फिर आप 10-15 गलतियां कर दोगे और चयन होने में और फेल होने में सिर्फ इतना ही फर्क होता है, ठीक है। तो इस प्रकार की गलती ना करें, एलिमिनेट मेथड हमेशा अपनाएं, क्योंकि इसमें जल्दबाजी की कोई गुंजाइश नहीं रहती। अंग्रेजी और हिंदी दोनों में पढ़ें, चाहे आपको इंग्लिश नहीं आ रही तो भी पढ़ें, क्योंकि नोट तो नजर में आएगा कम से कम। प्रश्न को दो तीन बार, कम से कम दो तीन बार, चार बार पढ़ते हो और भी बढ़िया, दो तीन बार पढ़े ही पढ़े। और सबसे महत्वपूर्ण और सबसे आखिरी और सबसे महत्वपूर्ण बात कि इतना करने के बाद फिर आपको बबल्स भरना है और गोला भरते वक्त पूरा ध्यान रखना है, कोई जल्दबाजी ना करें कि डी ए आ रहा है तो उधर चला के डी भर दो, यहां पे बिल्कुल समझदारी रखें और इस तरह से एक से 150 तक चले आए, ठीक है। और जो रेड पेन ये ऑप्शन है, इनको मत छेड़ें आप, इनको बिल्कुल टच भी ना करें। क्यों? क्योंकि ये आपको नुकसान ही देंगे, फायदा नहीं दे सकते। तीन ऑप्शन नहीं आ रहे, एक आपको एक ही आ रहा है, एक है कि नहीं, उस तीन में से कैसे तुक्का मारोगे आप, ऐसी गलती है वो ना करें। और सबसे एक महत्वपूर्ण बात मैं और बताना चाह रहा था, जैसे कोई सन पूछा गया है, ठीक है, सन पे कभी तुक्का ना मारे, क्यों? कोई पता नहीं। जैसे परिभाषा पूछ ली, इस पे कभी तुक्का ना मारे, क्यों? क्योंकि क्या पता किसकी परिभाषा है। ऐसे कोई तथ्य पूछे जाते हैं, गहरे तथ्य, कृपया करके ऐसों पे कभी तुक्का ना मारे। अगर आपके अंदर बहुत ज्यादा ही खलबली मची हुई, नहीं एक तो तुक्का मारूंगा, तो फिर कहां तुक्का मारे? जहां विश्लेषणात्मक प्रश्न हो, है ना, विश्लेषणात्मक प्रश्न पे आप तुक्का लगा सकते हैं।
जैसे कौन से कथन सही नहीं है, चार कथन आ गए, साइकोलॉजी में विश्लेषणात्मक ज़्यादा आते हैं प्रश्न। ऐसा कोई कंसेप्चुअल प्रश्न आता है जहाँ तथ्य नहीं पूछा गया, आप मेरी भावनाओं को, बात को समझना, जहाँ कंसेप्ट पूछे गए। जैसे मान लो मेरा पूछ ले, मैं मैं मेरे उदाहरण देता हूँ। जैसे पूछे कि मेरा जन्मदिन है, जैसे आ गया तीन जुलाई, चार जुलाई, पांच जुलाई, छह जुलाई, यहाँ तुक्का मत लगाए। लेकिन अगर ये आएगा निम्नलिखित में से कौन सा मेरे बारे में कथन सत्य नहीं है, फिर चार कथन आ गए उसमें, यहाँ आप तुक्का लगा सकते हो, थोड़ा बहुत चल जाता है, उपयोग सभी वगैरह में चल जाता है। लेकिन इस इस स्थिति में तो कभी तुक्का ना लगाए। विश्लेषणात्मक में लगाया जा सकता है तुक्का, ठीक है। और वो भी कब, जब आपको लगता है कि ठीक है एक दो ऐसे कर लेते हैं तो करना, अदरवाइज नहीं करना, ठीक है। इन बातों का पूरा ध्यान रखोगे तो मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि आपका पेपर बहुत बढ़िया जाएगा, ठीक है। अब लास्ट तक आप इस वीडियोस को पूरा सुनना और इस बात को फॉलो करना। अब मैं आपको विश्वास के साथ कह सकता हूं कि आपका पेपर बहुत बढ़िया जाने वाला है। जब मेरे जैसा सामान्य व्यक्ति जिसके पास कोई ऐसा गोल्डन हैंड ना हो और बड़े आराम से सारी चीज़ें कर सकता है धैर्य के साथ, तो आप भी कीजिए। जब स्ट्रेस जैसी स्थिति आती है तो लंबी सांस लीजिए, सारी चीज़ें ठीक हो जाती है। और दो तीन बार डीप ब्रीथिंग करते हैं तो स्ट्रेस रिलीज हो जाता है, ठीक है, वो करिए और इस तरह से पेपर को अटेंड कीजिए। साथ साथ में समय का भी ख्याल रखिए और मार्कशीट ठीक से भरिए। और इन बातों के साथ में मैं मेरी बात को यहीं ख़त्म कर रहा हूँ। उम्मीद है कि ये वीडियोज़ आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद सिद्ध होगा। मैं आपका समय नहीं ख़राब करना चाहता था, लेकिन मैं चाहता हूँ कि इसकी वजह से अगर आपके दो चार सवाल भी सही होते हैं तो मेरा ये आपका, मैंने जो आपका आधा घंटा लिया है ये आपके लिए फ़ायदेमंद होगा, नुकसान नहीं होगा, ठीक है। और अगर कोई फिर भी, मुझे नहीं लगता कि कोई प्रश्न शेष बचा है, फिर भी कोई छोटा मोटा प्रश्न शेष बचा है तो उसका उत्तर खुद से तलाश लेना। और मिलते हैं वापस पेपर आपका होने के बाद में। जैसे आपका पेपर हो जाएगा उसके बाद में आपके सत्ताईस अट्ठाईस फरवरी के आसपास आपकी आगामी जो परीक्षाएं हैं, first grade, second grade, third grade, college lecture, इनके ऊपर मैं एक वीडियोस बनाऊंगा और आपको किस और जाना चाहिए, किसकी तैयारी करनी चाहिए, इनकी वैकेंसीज कब आएगी, ये सारी बातें मैं करूंगा। अभी मैं इसलिए नहीं कर रहा हूं क्योंकि आप इसमें डिस्टर्ब होंगे। मैं चाहता हूं कि आप अपना ये अध्यापक का पेपर पूरे दिल से दे दें और जैसे ये पेपर हो जाएंगे आपके, उसके जस्ट अगले दिन मैं ये सारे वीडियोज़ आपके एक दिन लाइव आके सारी चीज़ें आपको बढ़िया तरीके से समझा दूंगा, ताकि आप अपना अगला टारगेट लेके बढ़िया तरीके से तैयारी शुरू कर सकें। बहुत बहुत धन्यवाद विद्यार्थियों। अच्छे रहिए, मस्त रहिए और हंसते रहिए, पढ़ते रहिए, स्वस्थ रहिए और मेरी शुभकामनाएं हमेशा आपके साथ है और आगे भी आपके साथ रहेगी।